Hello friends, welcome back to my channel Divya help kitchen. आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही ईजी तरीके से कैसे आप टैनिंग को रिमूव कर सकते हो, कैसे अपने चेहरे को बहुत ही ईजी तरीके से ग्लोइंग कर सकते हो वो बताऊंगी। तो प्लीज़ अभी तक जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जो भी मेरी वीडियोज़ होंगी ना उनकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आएंगी। रेमेडी बहुत ही ईजी होने वाली है, बहुत ही यूनिक है, तो ट्राई ज़रूर करना और रिजल्ट आपको हंड्रेड परसेंट दिखेंगे। और वीडियो में भी मैं लास्ट में आपको रिजल्ट दिखाऊंगी, तो आपको लाइव रिजल्ट देखने को मिलेगा, तो आप कोई टेंशन मत लीजिएगा। बहुत ही ईजी तरीके से आप अपना जो गंदगी होती है ना चेहरे से वो हटा सकते हो, कालापन हटा सकते हो और बहुत ही ईजी तरीके से चेहरे को ग्लोइंग बना सकते हो। तो सबसे पहले आपको एक कटोरी ले लेनी है और मैं आपको बता देती हूँ ये रेमेडी आपको हफ्ते में दो बार लगानी है। आपको रात को सोने से पहले इस रेमेडी को यूज़ करना है और इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि आपको खाने में भी मतलब कुछ चीज़ों को अवॉइड करना है और कुछ चीज़ों को आपको एड ऑन करना है। जैसे एड ऑन तो आपको हरी सब्जियों को करना है, क्योंकि आप अगर जब भी हरी सब्जियाँ खाते हो ना तो आपके मुँह में जो भी मतलब चेहरे पर जो भी दाग दाग धब्बे होते हैं, पिंपल्स होते हैं, वो नहीं होते हैं और बहुत ही ईजी तरीके से आपकी स्किन बहुत ही क्लियर और बहुत ही मतलब क्रिस्टल रहती है। और अगर आप ना बहुत ही ज़्यादा जंक फूड खाते हो तो उसको भी बिल्कुल आप स्किप कीजिए, क्योंकि वो चेहरे के लिए बहुत ही ख़राब होती है, अनहेल्दी होती है। अगर आपका मतलब अगर आप जंक फूड खा रहे हो और अगर आपके बहुत ही ज़्यादा मतलब चेहरे पे दाग धब्बे हो रहे हैं तो आप ना उसको स्किप कर सकते हो और उसकी जगह आप ना बहुत ही ईजी तरीके से घर का बना हुआ फूड खा सकते हो। घर का बना हुआ फूड इतना मतलब अनहेल्दी नहीं रहता जितना आप बाहर का पैकेजिंग फूड खाते हो, तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। और अब ये देख सकते हो मैंने सबसे पहले कटोरी ले रखी थी इस तरीके से। अब मैं ले लूँगी आलू। तो ये जो देसी वाला आलू होता है ना वो मैंने ले रखा है, तो आलू को अच्छी तरीके से मैंने धुल रखा है, तो इसको तो साइड में रखेंगे और अब हम सबसे पहले fair lovely ले लेंगे। तो ये मैंने fair lovely ली है, ये देख सकते हो ग्लो एंड लवली वाला चल रहा है अभी। जो भी आपको मतलब fair lovely मिल जाए ना मार्केट में दुकान पे, उसी को उठा कर ले आना और उसी को आपको यूज़ कर लेना है। तो इस तरीके से देख सकते हो अच्छी तरीके से जितनी भी fair lovely अंदर बची हुई थी ना मैंने पूरी को निकाल ली है। और ये कटोरी थोड़ी ज़्यादा बड़ी है, इसीलिए आपको ज़्यादा नहीं लेना है, मतलब थोड़ा ही लेना है, मैं आपको बता रही हूँ। आप अगर अपने लिए बना रहे हो तो ये तो इनफ है आपके लिए और ये दो लोगों के लिए भी आराम से बन जाएगी ये रेमेडी है जो। तो देख सकते हो अच्छे तरीके से ना मैंने fair lovely पूरी डाल दी। और अब इसमें मैं ना क्या करूँगी, जो आलू है ना उसको कद्दूकस कर लूँगी सबसे पहले तो साइड में एक प्लेट में, और फिर जो आलू का रस होगा ना वो इसमें हम ऐड ऑन करेंगे। आलू के रस में स्टार्च अवेलेबल होता है और Pigmentation को दूर करने में मदद करता है और बहुत ही ईजी तरीके से गंदगी को भी हटाता है, कालेपन को दूर करता है। कालेपन को मतलब जो गंदगी आपके जम रही है ना चेहरे पे उसको हटाता है और बहुत ईजी तरीके से ग्लोइंग करता है। और अगर आपको स्किन ग्लोइंग चाहिए, ब्राइट चाहिए, तो आपको एक और चीज़ करनी है, उसका नाम है एक्सरसाइज और योगा। अगर आप एक्सरसाइज और योगा करते हो ना तो आपके स्वेट स्वेट रिलीज़ होता है और अगर आपके स्वेट रिलीज़ होगा तभी तो आपकी जो स्किन है वो ग्लोइंग करेगी। तो आपको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। ये नहीं है कि स्वेट रिलीज़ करने का मैंने आपको बोल दिया है तो आप गर्मियों में बिना फ़ैन के बिना एसी के मतलब आप रहने लग जाओ, नहीं। आपको अगर आपकी बॉडी जब तक हीटअप नहीं होगी और जब तक स्वेटिंग नहीं होगी आपकी बॉडी से तब तक आपको ग्लोइंग बिल्कुल भी अपनी स्किन नहीं लगेगी। तो इसीलिए आपको थोड़ी सुबह सुबह ना उठकर वार्म वाटर के साथ थोड़ी सी ना एक्सरसाइज भी करनी चाहिए। एक्सरसाइज आपको आधे घंटे तक करनी चाहिए। उसके बाद आप ना पंद्रह दिन इस रेमेडी को और ये जो मैं टिप्स बता रही हूँ उनको फॉलो कीजिएगा और फिर आप अपना रिजल्ट देखिएगा, इतना ज़्यादा अच्छा और इतना मतलब यूनिक आपको मतलब रिजल्ट देखने को मिलेगा, क्योंकि आप ना नेचुरली सब चीज़ प्रोसेस कर रहे हो। ये नहीं कि आप कोई भी क्रीम लगा रहे हो महंगी महंगी, जो महंगी क्रीम भी लगाते हो ना वो आपका केवल ना तीन से चार महीने तक या साल से दो साल तक आपको असर दिखाती है। उसके बाद आपकी स्किन इतनी लूज हो जाती है ना अगर आप उनको छोड़ देते हो तो लगाना। तो इसीलिए मैं आपको बोल रही हूँ, जो ये जो क्रीम व्रीम आप लगाते हो ना, उनको तो बिल्कुल ही इग्नोर कीजिएगा, स्किप कीजिएगा, इसको तो आपको लगाने की ज़रूरत ही नहीं है, छूने की ज़रूरत ही नहीं है। और नॉर्मली नेचुरल चीज़ें यूज़ करिएगा। और ये fair lovely ना, ये वाली मैंने ना glowing skin के लिए बताई है, मतलब आप कहीं पे शादी पार्टी में जा रहे हो, आपको glowing skin चाहिए तब आप इसको ट्राई कर सकते हो fair lovely में, नहीं तो आलू को ही आपको ट्राई करना है। मैं एक और चीज़ बता दूँगी, वो आपको नेचुरली ना रोज़ लगा लेनी है, मतलब रात को सोने से पहले भी लगाओगे ना तब भी अच्छा आपको फ़र्क दिखेगा। और ये जो आलू, ये जो fair lovely वाला पेस्ट है, इसको आप कहीं पे भी शादी पार्टी, आप मतलब आपके एक दो महीने बाद शादी वादी है कहीं पे, मतलब आपको तुरंत शादी वादी में जाना, तब आप इसको ट्राई कर सकते हो। ये स्किन को आपकी बहुत ही ज़्यादा इन्हेंस कर देंगे। बट जो fair lovely है वो नेचुरल चीज़ नहीं है, आपको भी पता है, ये हम नेचुरली तो बनाते नहीं है घर पे, तो आपको नेचुरल चीज़ों का यूज़ करना है। अगर मैं आपको इतना मतलब बता रही हूँ तो, तो ये वाली तो आपको रेमेडी जब आप कहीं पे बाहर बाहर जाओ ना शादी वादी में, या मतलब कहीं पे भी घूमने वूमने, शादी का ही मैं नाम लिया जा रही हूँ, कहीं पे घूमने वूमने भी जाओ ना, फंक्शन में जाओ, कहीं पे भी बाहर आपको मतलब अपना मतलब आउट गोइंग आपको जाना है, ट्रैवलिंग करनी है, तब आप इसको ट्राई कर सकते हो, क्योंकि ये स्किन में अच्छा ग्लो लेके आती है और तुरंत लेके आती है। वो तो मैं आपको लास्ट में दिखाई दूँगी। तो ये देख सकते हो आलू का रस और जो मैंने देख सकते हो fair lovely थी ना, वो अच्छी तरीके से मिक्सअप कर लिया। मैंने कोई भी आलू का रस को मतलब आलू को आलू को मतलब आलू के रस को निकालते टाइम कोई भी आलू को ना मैंने ऊपर से लेयरिंग नहीं हटाई थी। नॉर्मली जो देसी आलू होता है ना उसको धुल दिया था और फिर मैंने कद्दूकस कर लिया था। तो आपको इसी तरीके से कर लेनी है। तो ये देख सकते हो अभी मैंने एलोवेरा जेल इसमें डाला है। तो एलोवेरा जेल और जो आलू का रस है ना वो आपको मिक्सअप करके रोज़ रात को लगा कर सोना है। अगर आपके एलोवेरा नुकसान करता है तो स्किप कर दीजिएगा, एलोवेरा की जगह आप ना रोज़ वाटर भी ले लीजिएगा। और उसको मतलब आपको मतलब एलोवेरा जेल और आलू के रस को जिनको भी नुकसान नहीं करता उनको बता रही हूँ मैं, तो ये दोनों आपको चीज़ें ना रात को लगाकर अपने चेहरे पे सो जानी है और फिर सुबह ठंडे पानी से आपको चेहरे को धुल लेना है। इसको आप पंद्रह दिन कीजिएगा। मैं आपको पंद्रह दिन के लिए इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि आपको रिजल्ट आएगा तभी तो आप इसको रेगुलर ट्राई करोगे। तो पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपको इतना अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा कि आप मुझे एक बार तो thank you बोलना होगा। और साथ साथ में इस रेमेडी को ट्राई करने के बाद आपको मतलब आपका चेहरा भी बहुत ही अच्छा होगा। पड़ोसी भी आपको बोलेंगे कि आपने ऐसा क्या ही कर लिया जो आपका इतना अच्छा ग्लो आ रहा है। और ये वाली जो रेमेडी है ना वो कहीं पर आप ना बहुत ही अपनी स्किन को ग्लोइंग चाहते हो तो तब ट्राई करना, क्योंकि इसमें ना जो fair lovely है मैं आपको ये नहीं बोल रही हूँ आप इसको रेगुलर ट्राई करो, नहीं रेगुलर ट्राई नहीं करनी चाहिए। इसलिए fair lovely तो आपको अगर कहीं पे गोरा वोरा मतलब होना है, जो आपकी टैनिंग को रिमूव करना है, टैनिंग को रिमूव करने को ही मैं बोल रही हूँ गोरा, नहीं तो सभी स्किन टोन बहुत ही अच्छे होते हैं। भगवान ने हमारे को जैसे भी स्किन टोन दिया ना वही हमारे लिए बहुत ही अच्छी होनी चाहिए। और ये देख सकते हो अच्छे तरीके से मैं मसाज कर रही हूँ और जो कालापन है ना वो आप अपने आप देख रहे होगे ये बिल्कुल हट जा रहा है हाथों से। ये इसको टैनिंग बोलते हैं हम। टैनिंग हमारे अपनी ना धूप में इतनी ज़्यादा हो जाती है ना कि उससे ही आपको बचने के लिए मतलब चीज़ें को चीज़ों को यूज़ करना पड़ता है। तो आप इसको ट्राई कर सकते हो। तो देख सकते हो जो साइड वाला हाथ है उसमें मैंने नहीं लगाया तो उसका कलर देख सकते हो, और ये जो मैंने लगाया तो उसका कलर देख सकते हो। तो ये आपको फ़र्क खुद ब खुद दिख रहा है, तो ट्राई ज़रूर करना। अगर आपको ये वाली रेमेडी भी ट्राई करनी है तो दस पहले तो दो तीन मिनट मसाज करना, फिर दस मिनट रखना रखना और फिर उसके बाद आपको हाथों को धुल लेना है। इसको भी आप हफ्ते में दो बार ट्राई कर सकते हो। और जो मैंने आपको रेगुलर वाली रेमेडी बताई उसको तो आपको ट्राई करना ही है रात को। तो दोस्तों आज।